हाय प्यारे दोस्तों, A B C C anybody can cook लेकर आया है बिगिनर्स के लिए भरवा करेले की एक सिंपल सी रेसिपी जिसे आप आराम से बना सकते हैं अगर आप पहली बार भरवा करेले बना रहे हैं। मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम करेले लिए थे और करेले बहुत छांट कर मैंने छोटे छोटे निकाले थे क्योंकि आजकल मार्केट में ना बहुत बड़े बड़े करेले भी आ रहे हैं। तो आप छोटे छोटे करेले छांट लीजिए और उनको वॉश करके हल्के हाथ से पील कर लीजिए। पील आप उसको पीलर की हेल्प से भी कर सकते हैं क्योंकि वो जो उसका खरखरा छिलका होता है ना वो मतलब अच्छा नहीं लगता है, उसमें कड़वाहट बहुत ज़्यादा होती है, तो हम उसको पील कर लेंगे। इसके बाद मैंने इसे चक्कू की हेल्प से इसमें कट लगाया और मैंने इसके अंदर का जितना भी सीड था, जो बीज वाला पोर्शन था, वो मैंने इसमें से निकाल दिया। बिल्कुल ताज़ी करेले थे इसलिए थोड़े से हार्ड भी थे, निकालने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, पर आराम से निकल जाते हैं, कोई दिक्कत ऐसी खास नहीं होती है। आप पीलर की हेल्प से भी इसको निकाल सकते हैं। अब ये बिल्कुल खाली कर दिया अंदर से मैंने करेले, देखिए, ठीक है, बीज इसमें बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह से आप कर लीजिए। फिर एक चॉपर में मैंने क्या करा, तीन प्याज ली थी मीडियम साइज़ की और लगभग दो तीन मैंने उसमें लहसुन की कलियां ऐड करी थी और इसे चॉप कर लिया था। आप ग्रेट कर सकते हैं, आप चाहें तो आप मिक्सी में भी मसाला बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हल्का सा आप उसको दरदरा रखिएगा। इसके बाद ये हमारा प्याज तैयार हो गया है। अब हम करेंगे सूखा मसाला तैयार जो हमें इस स्टफिंग में ऐड करना है। इसके लिए मैंने लगभग चार पाँच चम्मच सौंफ ली थी, उसमें आधा चम्मच मैंने ज़ीरा ऐड करा था और लगभग एक चौथाई चम्मच कलौंजी, जिससे अचार का थोड़ा सा फ्लेवर आता है। इसी में मैंने सूखा धनिया भी ऐड कर दिया था और एक चुटकी मैंने इसमें लाल मिर्च ऐड करी थी, क्योंकि जब हम सारे मसालों को पाउडर बनाएंगे ना तो धनिया मिर्ची सब एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अभी आपका सूखा मसाला ऐड हो गया है। दूसरी तरफ कढ़ाई रखिए। कढ़ाई में मैंने लगभग चार से पाँच चम्मच ऑयल डाला था। ऑयल इतना रखिएगा कि जो प्याज आप उसमें भूनेंगे वो जले नहीं और उसमें ठीक से ऑयल रहे ताकि सारा मसाला एक साथ जुड़ जाए। तेल गर्म होने के बाद मैंने उसमें प्याज ऐड कर दी थी और प्याज को फिर हम हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे। प्याज भूनते वक्त मैंने इसमें लगभग एक चम्मच कच्चा आम ग्रेट किया हुआ वो मिलाया और जो मसाला हमने तैयार करा था वो भी मैंने ऐड कर दिया। उसमें हमने हल्दी नहीं मिलाई थी, यहाँ पे मैंने आधा चम्मच हल्दी ऐड करी है, लगभग एक चम्मच नमक ऐड करा है और एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च ऐड करी है। अब मसाले का रंग बिल्कुल अच्छा आ चुका है और मसाला तैयार भी हो गया है। मैंने ऑयल कम ही रखा था क्योंकि जो स्टफ्ड करेले हैं जब हम उनको बाद में स्टफ़ के करके और बाद में कढ़ाई में पकाएंगे तो भी हम थोड़ा ऑयल ऐड करेंगे, तो पिट्ठी में आप बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं रखिएगा। स्टफिंग जो है वो मीडियम ऑयल के साथ ही तैयार करिएगा। अब हमारी स्टफिंग अच्छी तरह से रेडी हो गई है। हम इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे।
यहाँ मैंने खटाई ऐड नहीं करी थी यहाँ, क्योंकि कच्चा आम आ रहा है आजकल, तो मैंने उसको ग्रेट करके ऐड करा था, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। अब जो करेले आपने खाली करे थे उसी के अंदर ये स्टफिंग लगभग एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग आराम से आ जाती है और उसे अपने अंगूठे से दबाकर आप स्टफिंग को अच्छी तरह से भर दीजिए। इसी तरह से सारे करेले हम तैयार कर लेंगे एक एक करके। और इसमें बहुत सारे लोग करेलों को स्टफ़ करने के बाद धागा बांधते हैं, बट मैं एग्जैक्टली आपको बताऊं, मैंने जितनी बार भी करेले बनाए हैं मैंने उसमें धागा नहीं लपेटा और ना ही ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि स्टफिंग उसमें अच्छी तरह से चिपक जाती है। बस आप उसको जब कढ़ाई में रखेंगे तब इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपको ये सब हल्के हाथ से करना है। ये लीजिए, अब हमारी स्टफिंग करके करेले बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अब जिस कढ़ाई में हमने मसाला तैयार करा था उसी में आप दो तीन चम्मच तेल ऐड कर दीजिए ताकि करेले जले नहीं। और बिल्कुल सिम पे, लो फ्लेम पे आप इन करेलों को उस ऑयल में ऐड करके और आप थोड़ा छोटी प्लेट से इसको दबाइएगा ताकि थोड़ा प्रेशर बना रहे और अंदर भाप से ये करेले अच्छी तरह से गल जाएं। ज़्यादा बड़ी प्लेट अगर आप रखेंगे तो अंदर पानी गिरना शुरू हो जाएगा, लेकिन हम बना रहे हैं स्टफ्ड करेले, इसलिए हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा हमें इसे क्रस्ट भी करना है, क्रिस्पी भी करना है और छिलका अच्छी तरह से गल जाए, इसलिए हम इसे छोटी प्लेट से ढकेंगे जो करेले को अच्छी तरह से कवर कर ले। और एक एक करके मैंने इसे चिमटे की हेल्प से करेलों को पलट दिया है। इनकी ऊपर वाली साइड मैंने नीचे कर दिया। ये मतलब आप रेगुलर इंटरवल्स पे ये सब चेक करते रहिए कि आपके करेले जल तो नहीं रहे हैं। और लगभग आधे घंटे में ये करेले बनके बिल्कुल रेडी हो जाते हैं। और यकीन मानिए बहुत ही इजी रेसिपी है, प्रिपरेशन टाइम है बस, लेकिन करेले बनके बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आपकी सारी मेहनत सफल हो जाएगी। और ये आप खाइए पूरी के साथ, नमकीन पराठे के साथ, इसे सर्व करिए। मुझे यकीन है आपकी फैमिली में ये करेले सबको पसंद आएंगे। अब जो भरवा मसाले हमारा थोड़ा सा बचा हुआ था उसको मैंने इन्हीं करेलों पे स्प्रेड करके और प्लेट से इसको ढक दिया था ताकि वो मसाला भी करेलों के साथ रेडी हो जाए और छिलका फीका ना लगे। मात्र दो मिनट के लिए मसाला डाल के मैंने प्लेट से करेलों को ढक दिया था ताकि मसाले का जो एक फ्लेवर है वो छिलके में भी आ जाए और बाहर से छिलका फीका ना लगे, उसमें भी हल्का सा फ्लेवर मसाले का पहुंच जाए। और ये लीजिए गर्मा गर्म भरवा करेले तैयार हैं। एकदम सिंपल रेसिपी है। आप इसे नमक की पूरी या फिर नमक के पराठे के साथ सर्व करिए। सच मानिए बहुत ही डिलीशियस होते हैं। एक बार रेसिपी ट्राई ज़रूर करिएगा और मेरे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपकी कोई चॉइस है या आप कोई रेसिपी चाहते हैं तो मेरे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी कि वो रेसिपी आपके पास एकदम सिंपल वे में लेकर आऊँ। यहाँ मैं आपसे लेती हूँ विदा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। बने रहिए A B C C anybody can cook के साथ। मेरे चैनल को सपोर्ट करिए।